क्या आप लोग जानना चाहते हैं free laptop yojana क्या है, इसमें हम लोग आवेदन कैसे कर सकते हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, क्या क्राइटेरिया है और कौन-कौन सी स्टेट के लिए है, आप लोग सब कुछ जानना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और यहाँ पे आपको comment कर देना है कि आप लोग कौन सी स्टेट से ये वीडियो को देख रहे हैं। तो सरकार द्वारा देश के अधिकांश राज्यों के छात्रों को शिक्षा प्रदान करने में मदद करने के लिए free laptop yojana 2024 की शुरुआत की गई है। इस योजना का उद्देश्य आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्रों को लैपटॉप प्रदान करना है ताकि वो अपनी शिक्षा को बेहतर तरीके से आगे बढ़ा सकें। अब आप लोग जानना चाहते हैं हमें इसमें आवेदन कैसे करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, तो सब कुछ आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो सरकार द्वारा विद्यार्थियों को शिक्षा प्राप्ति के प्रोत्साहित के लिए यह अनूठी योजना संचालित की गई है। सरकार के द्वारा माध्यमिक शिक्षा मंडल की सहायता से free laptop yojana की शुरुआत की गई है। यदि आप laptop yojana में आवेदन करना चाहते हैं तो आपको free laptop yojana की पूरी जानकारी होनी चाहिए, जैसे योजना का उद्देश्य, लाभ तथा महत्वपूर्ण शिक्षा विशेषताएं, आवश्यक दस्तावेज, आवेदन कैसे करना है, आपको सब कुछ मालूम होना चाहिए। वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप लोग सब कुछ सीख जाएंगे। और ये किसके द्वारा है, तो यहाँ पे यह शिक्षा विभाग के द्वारा है। लाभार्थी राज्य के मेधावी छात्र और उद्देश्य यहाँ पे छात्रों को मुफ्त में लैपटॉप प्रदान करना है। और आवेदन प्रक्रिया आप लोग जानना चाहते हैं तो यहाँ पे ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों है। और यहाँ पे आप लोग वेबसाइट के बारे में जानना चाहते हैं तो राज्य के अनुसार अलग-अलग वेबसाइट हैं। आप लोग सभी वेबसाइट का लिंक चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाना है तो आपको ये सब कुछ यहाँ वहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब आप लोग जानना चाहते हैं जैसे हमें यहाँ पे इस योजना का लाभ लेना है तो कैसे ले पाएंगे। छात्रों को डिजिटल शिक्षा प्रदान करने के लिए देश के हर राज्य में अपने स्तर पर laptop yojana शुरू की गई है। इस योजना के तहत योग्य छात्रों को मुफ्त लैपटॉप प्रदान किए जाते हैं ताकि वो बेहतर शिक्षा प्राप्त करने की दिशा में आगे बढ़ सकें। इस laptop yojana का मुख्य उद्देश्य देश के प्रतिभाशाली मेधावी छात्रों को free laptop देकर प्रोत्साहित करना है। इस योजना के तहत राज्य के सभी मेधावी छात्र लाभान्वित होंगे। इस योजना का एक और उद्देश्य यह भी कि जो आर्थिक रूप से सक्षम नहीं है ऐसे बच्चों को free laptop yojana का हिस्सा बनाकर शिक्षा का प्रसार किया जा सके। अब आप लोग जानना चाहते हैं यहाँ पे इनकी क्राइटेरिया क्या है। अगर आप free laptop yojana के लिए आवेदन करने की सोच रहे हैं तो आपको free laptop वितरण योजना से संबंधित पात्रता को पूरा करना होगा, तभी आप free laptop yojana 2024 के लिए आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे क्राइटेरिया ये है, जिस राज्य में यह योजना चल रही है आवेदक राज्य का मूल निवासी होना चाहिए। आप लोग किसी भी राज्य में हैं, सभी राज्य के लिए योजना चल रही है, उसी हिसाब से आपको होना चाहिए, वहाँ का मूल निवासी होना चाहिए। आवेदक का नाम कक्षा 10वीं या 12वीं की मेरिट लिस्ट में होना चाहिए।
और आवेदक के परिवार की वार्षिक आय दो लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। आवेदन करने वाले छात्र के माता या पिता का गवर्नमेंट जॉब नहीं होना चाहिए, ये भी एक क्राइटेरिया है। आवेदक किसी अन्य सरकारी योजना के तहत मुफ्त laptop प्राप्त नहीं कर रहा हो, मतलब और भी laptop फ्री में न मिले हों, तो वो इस योजना का लाभ ले पाएगा। और यहाँ पे आप कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे, सबसे पहले आपको वो बता देता हूँ। जैसे आप लोग आवेदन करना चाहते हैं तो आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, पासपोर्ट साइज आपका फोटो चाहिए, जिस राज्य से हैं आपका बोनाफाइड चाहिए, और आपकी मार्कशीट आपको भी चाहिए, और आय प्रमाण पत्र चाहिए, जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर यहाँ पे आपके पास इतने होना चाहिए, तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। अब अप्लाई का प्रोसेस आपको बता देता हूँ और आपको बताता हूँ क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। राज्य के दसवीं एवं बारहवीं कक्षा में पचासी प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त करने वाले मेधावी विद्यार्थियों को free laptop दिया जाएगा। साथ ही कॉलेज के प्रतिभाशाली छात्रों को प्रोत्साहन के रूप में laptop दिया जाएगा। अब आप लोग जैसे इसके बेनिफिट के बारे में जानना चाहते हैं तो शिक्षा में सुधार, इससे शिक्षा में सुधार होगा। इस योजना के माध्यम से जो laptop छात्रों को दिया जाएगा उस laptop की वजह से छात्रों को अपनी शिक्षा में सुधार करने में मदद मिलेगी। वो laptop का उपयोग करके इंटरनेट से शिक्षण सामग्री, सॉफ्टवेयर और अन्य उपयोगी उपकरणों को आसानी से प्राप्त कर सकेंगे। और डिजिटल साक्षरता, laptop छात्रों को डिजिटल साक्षरता प्राप्त करने में मदद करेंगे। वे laptop का उपयोग करके कंप्यूटर के बुनियादी ज्ञान, इंटरनेट का उपयोग और अन्य डिजिटल कौशल सीख सकेंगे। रोजगार के अवसर यहाँ पे मिलेंगे। laptop छात्रों को रोजगार के अवसरों में सुधार करने में मदद करेंगे। वो laptop का उपयोग करके अपनी शिक्षा और कौशल को विकसित कर सकेंगे, जिससे उन्हें बेहतर नौकरी पाने में मदद मिलेगी। आर्थिक विकास भी इसमें होगा। laptop छात्रों को आर्थिक विकास में योगदान करने में मदद करेंगे। वो laptop का उपयोग करके अपनी शिक्षा और कौशल को विकसित कर सकेंगे, इससे उन्हें बेहतर नौकरी पाने और देश के आर्थिक विकास में योगदान करने में मदद मिलेगी। अब आप लोग जानना चाहते हैं कि इसमें हम लोग ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं, registration कैसे कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए आपको आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। यहाँ पर आपको आवेदन फॉर्म के लिंक पर क्लिक करना होगा। आपके सामने आवेदन फॉर्म खुल जाएगा। इस आवेदन फॉर्म को आपको पूरा भरना होगा। साथ ही मांगे गए सभी डॉक्यूमेंट को यहाँ पे अपलोड करना है। इसके बाद फॉर्म को फाइनल सबमिट कर देना है। और जैसे आप लोग यहाँ पे सबमिट कर देते हैं तो विभाग के द्वारा सभी के आवेदन फॉर्म को चेक किया जाएगा। लिस्ट में नाम आने वाले स्टूडेंट को सबसे पहले free laptop yojana का लाभ दिया जाएगा। तो इस तरह आप लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। अगर आप लोग इनका ऑफिशियल साइट का लिंक चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अगर आपको और भी कोई कन्फ्यूजन है, आप लोग और भी कुछ पूछना चाहते हैं तो आप लोग comment करके पूछ सकते हैं।